नमस्कार, मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के इस खास कार्यक्रम suniye cinema में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस खास कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलीवुड से जुड़ी खास खबरों के बारे में। बॉलीवुड में drugs case को लेकर अभी भी एनसीबी की जांच लगातार चल रही है, तो वहीं इस केस में कई फिल्मी हस्तियों के नाम भी सामने आ चुके हैं। drugs case में गिरफ्तार हुए एक्ट्रेस rhea charavarty के भाई shouwik charavorty को मुंबई की एक विशेष अदालत ने बुधवार को इस जमानत दे दी है। इससे पहले सात अक्टूबर को बॉम्बे हाई कोर्ट ने रिया को जमानत दे दी थी। इसके साथ ही हाउस मैनेजर सैमुअल मिरांडा की जमानत को भी मंजूरी दे दी थी, लेकिन शौविक को जमानत नहीं मिल पाई थी। आपको बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में ड्रग्स एंगल सामने आने पर एनसीबी ने अपनी जांच शुरू की थी और शौविक को चार सितंबर को गिरफ्तार कर लिया गया था। shouwik charavorty को जमानत देते वक्त मुंबई की विशेष अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले का हवाला देते हुए कहा कि एनसीबी के सामने बयान देना या किसी बात को स्वीकार करना कोई प्रमाणिक साक्ष्य नहीं है। शौविक ने जमानत के लिए पिछले महीने ही अदालत में याचिका लगाई थी, लेकिन उनकी याचिका वहां से खारिज कर दी गई थी और उन्हें जमानत नहीं मिली थी। आपको ये भी बता दें कि इसी साल चौदह जून को अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत अपने फ्लैट पर मृत पाए गए थे। उनकी हत्या हुई थी या उन्होंने आत्महत्या की थी, इसकी जांच का जिम्मा सीबीआई को सौंपा गया था। तो वहीं इस पूरी जांच के दौरान जब इस पूरे मामले में drugs case का एंगल मिला तो इसमें एनसीबी ने भी अपनी जांच शुरू की और सबसे पहले rhea charavarty और उनके भाई shouwik charavorty की गिरफ्तारी की गई थी। इसके साथ ही कई और बॉलीवुड सेलेब से पूछताछ की गई थी। हाल ही में कॉमेडियन भारती सिंह और उनके पति हर्ष लिम्बाचिया को भी गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल वो जमानत पर रिहा है। फिलहाल इस केस में एनसीबी अभी भी जांच चल रही है और आगे इसमें जो भी अपडेट होगा वो हम आपको बता देंगे। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर ये है कि बॉलीवुड एक्ट्रेस kangana ranaut और पंजाबी सिंगर diljit dosanjh के बीच इन दिनों ट्विटर वॉर देखने को मिल रही है। इस ट्विटर वॉर को लेकर काफ़ी चर्चा है और फैंस अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं इस पर दे रहे हैं। लेकिन पहले आपको बता दें कि ये सारा मामला शुरू कहाँ से हुआ था। दरअसल किसान आंदोलन को लेकर सभी सेलेब्स अपनी अपनी राय सोशल मीडिया पर व्यक्त कर रहे हैं और ऐसे में एक्ट्रेस kangana ranaut ने प्रोटेस्ट में एक बुजुर्ग महिला को सौ रुपये दिहाड़ी की आंदोलनकारी कह दिया था। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा था, ये वही दादी हैं जिसे टाइम मैगजीन में सबसे ताकतवर भारतीय के तौर पर पेश किया गया था। वे सौ रुपये में तैयार हैं। पाकिस्तानी पत्रकारों ने इंटरनेशनल पीआर का उपयोग भारत के लिए बड़ी शर्मिंदगी भरे तरीके से किया है। हमें वैश्विक स्तर पर अपने हित में बोलने के लिए अपने ही लोगों की ज़रूरत है।
बता दें कि कंगना ने जिस महिला की बात की थी जिन्होंने किसान आंदोलन में शामिल हुई हैं, जो उनका नाम महेंद्र कौर है, और टाइम मैगजीन में जो महिला आई थी जिन्होंने शाहीन बाग में हिस्सा लिया था उनका नाम बिल्किस बानो है। कंगना के इस ट्वीट पर पंजाबी सिंगर diljit dosanjh भड़क गए और उन्होंने उस बुजुर्ग महिला का बयान ट्वीट किया जिनके बारे में कंगना ने बयान दिया था। इसके बाद कंगना ने एक और ट्वीट किया और लिखा, जो दादी शाहीन बाग में अपनी सिटीजनशिप के लिए प्रोटेस्ट कर रही थी वो बिल्किस बानो दादी जी किसानों के एमएसपी के लिए भी प्रोटेस्ट करती हुई दिखी। महेंद्र कौर जी को तो मैं जानती भी नहीं, क्या ड्रामा चलाया है तुम लोगों ने। इतना ही नहीं, कंगना ने diljit dosanjh को फिल्म मेकर करण जौहर का पालतू कुत्ता भी बता दिया। तो वहीं इस पर सिंगर ने लिखा, ये बॉलीवुड नहीं पंजाब वाले हैं, झूठ बोलकर लोगों को भड़काना और उनकी भावनाओं से खेलना तो आप अच्छे से जानती हैं। फिलहाल ये ट्विटर वॉर अभी भी जारी है, लगातार दिलजीत और कंगना के बीच ट्वीट किए जा रहे हैं। इसके साथ ही फैंस भी इस पर काफ़ी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। कुछ लोग कंगना कंगना का सपोर्ट कर रहे हैं तो कुछ लोग दिलजीत का सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं इस पूरे मामले पर दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक समिति के सदस्य की ओर से kangana ranaut को कानूनी नोटिस भेज दिया गया है और उनसे इस पूरे मामले पर बिना शर्त माफ़ी की मांग की गई है। फिलहाल अभी इस पर kangana ranaut का कोई भी जवाब नहीं आया है और इस मामले में कोई भी और अपडेट होगा तो हम आपको बता देंगे। कोरोना काल के दौरान हम सभी ने कई सेलेब्स को खो दिया है और उसमें से एक नाम मशहूर संगीतकार wajid khan का भी है। लंबी बीमारी के बाद 1 जून 2020 को वाजिद का निधन हो गया था और अब उनकी पत्नी ने उनके परिजनों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। संगीतकार की पत्नी कमाल रुख ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर करते हुए कहा कि वाजिद के परिवार द्वारा उन्हें ज़बरदस्ती इस्लाम कबूलने के लिए कहा जा रहा है। वो अभी तक अपने पति के निधन के शोक से बाहर भी नहीं आई हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनके परिवार द्वारा उन्हें काफ़ी परेशान किया जा रहा है। कमाल रुख ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर किया जिसमें उन्होंने लिखा था कि मेरा नाम kamalrukh khan है, मैं दिवंगत संगीतकार wajid khan की पत्नी हूँ। शादी से पहले मैं उनके साथ 10 साल के रिश्ते में थी। मैं पारसी हूँ और वो मुस्लिम थे। जब हमने शादी की तो स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत की। मैं इस पर अपना अनुभव साझा करना चाहती हूँ कि किस तरह से मुझे इंटरकास्ट शादी करने के बाद धर्म के आधार पर भेदभाव का सामना करना पड़ रहा है, जो बेहद शर्मनाक है। इस पोस्ट के बाद wajid khan की पत्नी का ये पोस्ट सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो गया और लोगों ने इस पर काफ़ी प्रतिक्रियाएं भी दी। साथ ही वाजिद के परिवार पर अपना गुस्सा भी जाहिर किया। फिलहाल अभी तक इस पूरे मामले में उनके परिवार की ओर से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आई है।
आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर ये है कि बॉलीवुड के लिए भी साल 2020 काफ़ी ख़राब रहा। कई बुरी खबरें तो हम पहले ही सुन चुके हैं और अब खबर है कि एक्टर और cine and TV artist association यानी सिंटा के सदस्य और अभिनेता Shiv Kumar Verma chronic obstructive pulmonary disease यानी सीओडीपी से जूझ रहे हैं। ये एक तरह की फेफड़ों की बीमारी है और shivkumar verma की हालत काफ़ी नाजुक बनी हुई है। उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया है। अभिनेता शिव कुमार और उनका परिवार इलाज का खर्च उठाने में असमर्थ है और ऐसे में सिंटा ने शिव कुमार की आर्थिक मदद के लिए बॉलीवुड सेलेब से गुहार लगाई। एसोसिएशन ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में shivkumar verma की हालत के बारे में बताते हुए सलमान खान, अनिल कपूर, अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, विद्या बालन और सनी देओल जैसे और भी कई सितारों को टैग किया है। पोस्ट में सिंटा की तरफ से लिखा गया, सिंटा के सदस्य shivkumar verma सीओडीपी से जूझ रहे हैं और उन्हें कोविड नाइन्टीन होने का भी संदेह है। उन्हें अस्पताल के खर्चों के लिए अर्जेंट फंड की ज़रूरत है। हमारा आग्रह है कि प्लीज़ आप जो भी मदद कर सकें वो करें। बता दें कि एक्टर के इलाज में तीन चार लाख रुपए का खर्च आएगा और ऐसे में उनकी बेटी ने सिंटा से मदद की गुहार लगाई थी। इसके बाद सिंटा की ओर से अभिनेता को पचास हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी गई थी, लेकिन इसके बाद भी इलाज की राशि पूरी नहीं हुई है, तो ऐसे में सिंटा ने बॉलीवुड सेलेब से मदद मांगी है। आपको बता दें कि shivkumar verma ने कई टीवी सीरियल्स में काम किया है, साथ ही फिल्म हल्ला बोल में भी काम किया है। इसके साथ ही उन्होंने कई और फिल्म जैसे बाजी ज़िंदगी की जैसे कई और फिल्मों में भी काम किया है। हम आशा करते हैं कि वो जल्द ही ठीक हो जाएंगे। मशहूर टीवी सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा के लेखकों में से एक अभिषेक मकवाना ने सत्ताईस नवंबर को आत्महत्या कर ली थी और पुलिस की जानकारी के अनुसार अभिषेक ने आत्महत्या से पहले एक सुसाइड नोट भी लिखकर छोड़ा है, जिसमें उन्होंने आर्थिक परेशानियों का जिक्र किया है। लेखक ने पिछले हफ्ते आत्महत्या कर ली थी और उनके परिवार का यह आरोप है कि वो साइबर धोखाधड़ी का शिकार हुए थे और उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा था। अभिषेक के परिवार वालों और दोस्तों का ये भी आरोप है कि उनकी मौत के बाद से ही उन्हें धोखा करने वालों की तरफ से लगातार फ़ोन आ रहे हैं कि वो उनका पैसा लौटा दें, क्योंकि लेखक ने उन्हें लोन में गारंटर बनाया था। अभिषेक के भाई जेनिस ने बताया कि मैंने अपने भाई का मेल चेक किया क्योंकि जब से वो गुजरा है तो लोग मुझे फ़ोन करके पैसे मांग रहे हैं जो उसने उधार लिए थे। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें सिर्फ भारत से ही नहीं बल्कि बाहर देशों से भी फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं। मेल्स के अनुसार अभिषेक ने एक इजी लोन ऐप से छोटा सा लोन लिया था जिसका ब्याज काफ़ी ज़्यादा था और जिसकी वजह से वो आर्थिक समस्या से जूझ रहे थे क्योंकि वो पैसे चुका नहीं पा रहे थे।
फिलहाल इस पूरे मामले में चारकोप पुलिस ने एक्सीडेंटल डेथ का केस दर्ज कर लिया है और इसमें पुलिस अपनी जांच शुरू कर चुकी है। तो इस जांच में आगे क्या पता चलता है ये जब पता चलेगा तो हम आपको बता देंगे। लेकिन आपको ये बता दें कि अभिषेक लंबे समय से सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा के लिए लिख रहे थे और अब इस पूरे सीरियल की टीम इस बात से काफ़ी सदमे में है कि उन्होंने इतना बड़ा कदम उठा लिया। फिलहाल आज के लिए बॉलीवुड की खास खबरों के साथ इतनी ही खबरें थीं। अगले हफ्ते मैं फिर से हाजिर होंगी बॉलीवुड की खास खबरों के साथ suniye cinema पर। तब तक आप बने रहिए satya hindi डॉट कॉम के साथ। नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।